ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने समर हॉलीडे में बच्चों को संस्कृत से, संस्कृत सब्जेक्ट से रिलेटेड प्रोजेक्ट वर्क दिया था। साथ ही साथ संस्कृत का हॉलीडे होमवर्क भी दिया था, जिसको एक गर्ल्स है जिसने बहुत सुंदर डेकोरेट किया है और बहुत अच्छे तरीके से उसने लिखा है। देखिए ये फ्रंट पेज है जिसमें नाम लिखा गया है, पूरा अपना परिचय दिया गया है, वो कौन कौन से क्लास में पढ़ती है, कौन से सब्जेक्ट का है और बहुत ही सुंदर उसने चित्र बना करके यहाँ पे इसको डेकोरेट किया है। इसके बाद कुछ वर्क है जिसके बारे में उसने लिखा है कि संस्कृत में क्या क्या उसको वर्क मिला है, उसको यहाँ पे उसने बड़े ही सुंदर ढंग से प्रेजेंट किया है। इसके बाद ये ग्रीष्मकालीन ग्रीष्मकालीन अवकाश का कुछ कुछ वर्क है, चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर है, उसको भी इसने बहुत ही सुंदर तरीके से क्वेश्चन आंसर सारा चीज़ बहुत सुंदर ही तरीके से उसने लिखा है। इसके बाद मैंने उस उन लोगों को प्रोजेक्ट वर्क दिया था जिसमें शब्द रूप लिखना था। संस्कृत के जो शब्द रूप होते हैं उसको उसने बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। ये देखिए यहाँ पे शब्द रूप जो है दिया हुआ है, अकारांत पुल्लिंग देव का लिखना था तो उसने पूरा विभक्ति यहाँ पे मेंशन किया है। उसके बाद पूरा उसको तीनों वचनों में उसने बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। साथ ही साथ इसको इसने बहुत सुंदर तरीके से डेकोरेट भी किया है। इसके बाद दूसरा जो प्रोजेक्ट वर्क मिला था उनको शब्द रूप ही है, स्त्रीलिंग अकारांत रमा का लिखना था, उसको भी उसने बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। जो विभक्ति है उसमें, जो विभक्ति है उसमें पूरा लिखा है, साथ ही साथ तीनों वचनों में उसने बहुत ही सुंदर तरीके से इसे लिखा है। इसके बाद शब्द रूप इकारांत स्त्रीलिंग नदी का था, इसको भी उसने बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। साथ ही साथ बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पे उन्होंने जो है डेकोरेट किया है। फ्रेंड्स, आप भी अपने बच्चों को इस प्रकार से प्रोजेक्ट वर्क बनाना सिखाइए। उनको स्कूल में जो प्रोजेक्ट वर्क मिलता है और जो समर वेकेशन, विंटर वेकेशन में जो भी उनको हॉलीडे होमवर्क मिलता है, उनको किस प्रकार से बच्चे ऐसे सुंदर तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं और अपने टीचर से फुल मार्क्स ले सकते हैं। तो आप लोग भी अपने बच्चों को ऐसा प्रोजेक्ट बनाने के लिए सिखाइए। धन्यवाद।